हेलो प्यारे बच्चों, welcome back on my YouTube channel. और हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे कक्षा 10 विषय गणित, और हमारा जो चल रहा है यहाँ पे prashnavali 1.1। तो पिछले वीडियो में हमने क्या किया था, 1.1 का पहला क्वेश्चन किया था। आज हम करने वाले हैं यहाँ पे 1.2 का दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। तो बड़ी आसान तरीके से हम समझेंगे। तो देखिए क्या है दूसरे क्वेश्चन में, आपको क्या करना है, आपको दो संख्या दी है, एक 26 दी और एक कौन सी दी है, 91 दी है। आपको उसका क्या करना है, एचसीएफ निकालना है और एलसीएम निकालना है, ठीक है। और कौन से मेथड से निकालना है, अभाज्य गुणनखंड विधि से। तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो आपको 26 को लिख लेना है, ठीक है। चलिए तो क्या करेंगे, यहाँ पे सॉल्यूशन लिखते हैं। सॉल्यूशन में क्या करना है, सबसे पहले आपको इस 26 के क्या निकालने हैं, फैक्टर निकालने हैं। ये लो 26 के हमने क्या निकाल लिए, ये निकाल लिया हमने 26 के फैक्टर। 26 के फैक्टर निकाले तो 26 के फैक्टर हम निकालेंगे तो कितना आएगा, यहाँ से 2 से कटेगा, कितना आएगा यहाँ पे 13 आएगा, ठीक है। और 13 एकम 13, ये तो 26 के फैक्टर निकाल लिए। इसी तरीके से हमको किसके निकालने हैं, 91 के फैक्टर भी निकालने हैं। चलो 91 के फैक्टर भी निकाल लेते हैं। ये सिंपल है बिल्कुल क्वेश्चन, अगर आपने पहला क्वेश्चन किया है तो ये तो सिंपल ही है, ठीक है। अब 91 के निकालते हैं, 91 के फैक्टर कैसे निकालेंगे, 2 से तो कटेगा नहीं, बताओ 3 से कटेगा क्या, 3 से भी नहीं कटेगा, 5 से तो ये कटेगा ही नहीं, तो सीधा से ये 7 से कट सकता है, ठीक है। 7 से काटे इसको, देखो 7 से कैसे, 7 एकम 7, तो यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे 9 है ना, देखो 9 लिखा है और 7 का पाड़ा पड़ेंगे तो 7 एकम 7, तो कितना बच गया, 2 बच गया, तो एक बार पाड़ा पड़ दिया। अब ये 1 है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो 7 तिया कितना हो जाएगा, 7 तिया 21। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो गया, 13 हो गया, और आपको पता है 13 का भाग तो किसी से जाता ही नहीं, यानी 13 ही से जाएगा, तो कितना आ गया यहाँ पे, 1 आ गया। ये हमने दोनों को फैक्टर निकाल लिए, ठीक है, दोनों के फैक्टर निकाल लिए 26 और 91 के। अब आपको क्या करना है, 26 और 91 का एलसीएम भी निकालना है और एलसीएम भी। कैसे निकालेंगे, तो आप पहले 26 को लिख लो, 26 लिख लिया, और यहाँ पे क्या करेंगे, इनके फैक्टर लिखो, 2 गुणा तेरह, 2 गुणा तेरह, ये तो 26 के लिख लिए, और अब लिखेंगे किसके, 91 के, 91 के, 91 के कितना आएगा, 7 गुणा में 13, ठीक है, लिख लिए। अब मैं आपको यहाँ पे ट्रिक दे रहा हूं, एचसीएफ की और एलसीएम की दोनों की ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। क्या ट्रिक है, आपको याद रखना है जब भी एचसीएफ निकालो या फिर एलसीएम। देखो एचसीएफ की जो ट्रिक है वो क्या है, ये ट्रिक आपको लिख देनी है, ठीक है, याद रखना है इस ट्रिक को, ये तरीका है, एक तरीके से ट्रिक क्या है कि एचसीएफ में आपको क्या करना है, कॉमन की छोटी घात देखनी है, छोटी घात, ये बात याद रखनी है, याद किसमें, एचसीएफ में। एचसीएफ में ये वाली बात याद रखनी है कि कॉमन की छोटी घात लिखनी है आपको बस, और कुछ नहीं। कॉमन कौन होता है, जो दोनों में होता है, दोनों में मतलब इस तरीके से, जैसे देखो 26 में 2 से भाग गया है, ठीक है, लेकिन 91 में 2 से भाग नहीं गया है, इसका मतलब 2 कॉमन नहीं है। समझ में आया कॉमन का मतलब, ठीक है। 13 का भाग गया है, 26 में 13 का भाग गया है, तो 91 में भी 13 का भाग गया है, यानी कि 13 का भाग इस वाले नंबर में भी गया है, इस वाले नंबर में भी गया है, इसका मतलब 13 क्या हो गया, कॉमन हो गया। समझ में आ गई बात आपको, कॉमन का मतलब समझ आ गया, ठीक है। तो आपको एचसीएफ में सिर्फ कॉमन वाले लिखने होते हैं, एचसीएफ में आप किसको लिखोगे, सिर्फ सिर्फ कॉमन वाले को लिखोगे। तो हम एचसीएफ निकाल रहे हैं, हमने लिखा यहाँ पे एचसीएफ कौन से कौन से नंबर का, 26 का और इक्यानवे का, ठीक है। कॉमन घात कौन सी हो रही है, कॉमन नंबर कौन सा हो रहा है, तेरह इसमें भी है और तेरह इसमें भी है, और तो कोई नहीं हो रहा, सात इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, दो इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, तो तेरह हो रहा है कॉमन, तेरह। और तेरह की घात सबसे बड़ी कितनी है, एक, एक। इसका मतलब क्या हो गया, आपका जो एचसीएफ आ गया वो कितना आ गया, तेरह आ गया, ठीक है। एचसीएफ निकल के आ गया। अब निकालेंगे एलसीएम। एलसीएम कौन से कौन से का, छब्बीस और इक्यानवे का एलसीएम निकालते हैं। अब एलसीएम में क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे एलसीएम में क्या करना है, एलसीएम में जो ट्रिक है वो क्या है, एलसीएम की ट्रिक आपको याद रखनी है। देखो एचसीएफ में तो कॉमन देखते हैं, लेकिन एलसीएम में क्या देखते हैं, सिर्फ सिर्फ गुणनखंड देखते हैं, गुणनखंडों की बड़ी घात, ठीक है, ये देखते हैं एलसीएम में। ये दोनों बातें आपको याद रखनी है, सभी क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। एचसीएफ एलसीएम वाले सभी क्वेश्चन आप आराम से कर लोगे, ठीक है। और अगर आपने बेसिक वाली क्लास देखी है, जो इंट्रो वीडियो है 1.1 का, अगर वो आपने वो देख लिया फिर तो ये बिल्कुल ईजी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखो एलसीएम में क्या करना है, गुणनखंडों की बड़ी घात लिखनी है। तो एलसीएम में आपको ये बात का ध्यान रखना है कि कौन से कौन से नंबर से भाग गया है, बस इतना देखना है। तो देखो एक तो दो से भाग गया है, एक सात से गया और एक तेरह से गया है, ऐसे आपको देखना है। यानी कि इन दोनों नंबर में कौन कौन से नंबर से भाग गया है, एक तो दो से गया है, एक सात से गया है और एक तेरह से। तो हमने लिखा दो और सात और कितना है तेरह, इन सब की बड़ी घात लिखनी है। दो की बड़ी घात कितनी है, एक ही है, सात की बड़ी घात भी कितनी है, एक है, और तेरह की बड़ी घात भी कितनी है, एक, ठीक है। तो इसका मतलब आप गुणा कर लो, इसका गुणा करेंगे तो कितना आएगा, देखो जल्दी से, सात दूनी कितना हो गया, सात दूनी चौदह, और चौदह गुणा कितना कर लेंगे तेरह, गुणा कर लोगे तेरह चौक कितना हो गया बावन, बावन कितना दो, यहाँ पे कितना आएगा पांच, और तेरह एकम तेरह, तेरह एकम कितना होगा तेरह, तेरह और पांच कितना हो गया यहाँ पे अठारह, यानी एक सौ बयासी, ठीक है। तो यानी इसका जो एलसीएम आया है वो कितना है, एक सौ बयासी आया। ये तो एचसीएफ और एलसीएम दोनों आ गए। अब देखिए आपने एचसीएफ और एलसीएम निकाल लिया, एचसीएफ एलसीएम के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जांच करेंगे, क्योंकि इसमें आपको क्या करनी है, जांच भी करनी है। अकेला एचसीएफ एलसीएम जांच कैसे करेंगे, ये जो आपको प्रॉपर्टी दी है, ठीक है, इसको लिख लेंगे। क्या है, दो संख्या को गुणनफल बराबर क्या है, एचसीएफ इंटू एलसीएम। तो दो संख्या लिख लो आप, दो संख्या कौन सी है, आप लिखो यहाँ पे दो संख्याओं का गुणनफल, ठीक है, बराबर क्या है, एचसीएफ इंटू में क्या है, एलसीएम, ठीक है। अब आप क्या करोगे, यहाँ पे दो संख्या है, दो संख्या कौन सी है जिनके आपने एचसीएफ एलसीएम निकाले उनको लिख लो। दो संख्या कौन सी है, एक छब्बीस है और गुणन, गुणन मतलब क्या, गुणा करना है, और एक इक्यानवे है, दोनों लिख लिए। और एचसीएफ कितना है छब्बीस और इक्यानवे का, वो आया है तेरह, तो आपने तेरह लिख लिया।
ठीक है, और एक सौ बयासी आया एलसीएम, तो एक सौ बयासी। तो अगर आप इसका इसमें गुणा करोगे और इसका इसमें, अगर ये दोनों बराबर आ गए तो, तो इसका मतलब आपका जो आंसर है यानी कि एचसीएफ और एलसीएम निकाले वो सही है। अगर आप ये बराबर नहीं आई तो कहीं ना कहीं आपने एचसीएफ और एलसीएम निकालने में कोई ना कोई गलती की है, ठीक है। तो छब्बीस से इक्यानवे गुणा करेंगे तो मैंने समय बचाने के लिए यहाँ पे गुणा करके रख लिया, आप लोग गुणा कर लेना। तेईस सौ छियासठ आएंगे और तेरह और एक सौ बयासी गुणा करेंगे तो भी क्या आएगा, तेईस सौ छियासठ ही आएगा। आप गुणा करके देख लीजिए, ठीक है। तो इसका मतलब ये दोनों क्या आ गए, बराबर आ गए, इसका मतलब क्या हो गया, ये वेरीफाइड हो गया। इस तरीके से आपको उत्तर की जांच करनी है। आया समझ में आपको? इस सवाल को नोट कर लीजिए कंप्लीट। हम सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं इसके पे। अब देखो सेकंड क्वेश्चन में इस चीज को बस ध्यान रखना, ट्रिक का आपको बहुत ज्यादा से अच्छे से ध्यान रखना है। अब सेकंड क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, इसको नोट कर लीजिए, फिर मैं इसको मिटा रहा हूँ, ठीक है। इसको नोट कर लिया आपने, अब मैं इसको मिटा देता हूँ क्योंकि जगह की थोड़ी सी कमी है। अब आपका सेकंड क्वेश्चन है, ये सेकंड क्वेश्चन कौन सा है, पांच सौ दस, ठीक है। सॉल्व कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, किसको कर रहे हैं, पांच सौ दस। पांच सौ दस के क्या निकालेंगे, फैक्टर निकालेंगे कि नहीं, सॉल्व करेंगे तो। अब आज गुणनखंड से कर रहे हैं तो फैक्टर निकालने पड़ेंगे। फैक्टर निकालो, कैसे निकालेंगे, निकालोगे फैक्टर, देखो दो से कट रहा है, ठीक है, दो दूनी चार, एक बच गया। ये तो समझ में आता है ना आपको, नहीं तो आप इस तरीके से लिख लिया करो, दो से बड़ा पांच है तो यहाँ पे बड़ा नंबर होता है तो सिंगल लिखो, दो दूनी कितना हो गया, चार हो गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या बचा, एक, अब ये एक है, इसको आगे लिखो तो कितना हो जाएगा, दो पंजे, दो पंजे कितना हो जाएगा, दस, और यहाँ पे दस लिख दो, बचा कितना, एक, और ये जीरो आएगा तो कितना हो जाएगा, दो पंजे दस। इस तरीके से भी कर सकते हो आप लोग, ठीक है, अगर आपको थोड़ी प्रॉब्लम है तो, अगर प्रॉब्लम नहीं है तो कोई टेंशन ही नहीं है फिर तो। ये लिख लिया हमने, ठीक है, दो सौ पचपन। अब फिर से यहाँ पे देखो, अब दो से भाग तो जाएगा नहीं क्योंकि लास्ट में पांच आ गया अब, ठीक है, विषम संख्या आ गई है, तो हम तीन से चेक करेंगे, तीन से तो नहीं कट रहा है, देखो पांच और पांच दस, दस और दो बारह। अगर आपको तीन से भाग चेक करना है तो क्या करोगे, इन सबको जोड़ो अंकों को, पांच और पांच कितने हो गए दस, दस और दो कितने हो गए बारह, बारह जो है वो तीन की टेबल में आता है कि नहीं, यानी तीन से कट जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, आप तीन से इसमें भाग दे सकते हो, ठीक है, तीन से भाग देते हैं तो तीन का भाग दो में तो जाएगा नहीं, सिंपल सी बात है, तीन का भाग दो में नहीं जा सकता क्योंकि दो छोटा है, तो आपको पूरे डबल नंबर लेने पड़ेंगे। तो हमने पच्चीस लिख लिया यहाँ पे, तीन का पाड़ा पढ़ो पच्चीस में, पच्चीस से आगे नहीं जाना चाहिए, कितना होगा, तीन अट्ठे कितना आ जाएगा चौबीस, तीन नंबर सत्ताईस हो जाएगा, तो कितना बचा यहाँ पे एक, और ये पांच आगे आएगा तो कितना हो जाएगा तीन पंजे पंद्रह, है कि नहीं, तो कितना आ गया यहाँ पे पिचासी आ गया, आ गया कि नहीं। अब और आगे करेंगे, और आगे करना है, आगे करना है तो क्या करेंगे यहाँ पे, अभी भी चेक करो, आठ और पांच कितने तेरह, अब तीन से नहीं कटेगा, तीन से नहीं कटेगा तो सिंपल सी बात है पांच से चेक करो, और लास्ट में अगर जीरो और पांच होता है तो पांच से तो कट ही जाएगा, ठीक है। पांच से काटते हैं, पांच एकम पांच, आठ है ना, तो यहाँ पे क्या पांच एकम पांच कितने बचेंगे यहाँ पे तीन बचेंगे, बचेंगे कि नहीं, और यहाँ पे कितना आ जाएगा पांच, वो पांच सत्ते पैंतीस, तो कितना आ गया यहाँ पे? सत्रह आ गया कि नहीं? इस तरीके से। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, अब सत्रह तो पता ही है आपको अभाज्य संख्या है, तो सत्रह एकम सत्रह, ये कर दिया हमने यहाँ पे 510 के फैक्टर। अब 510 के फैक्टर निकाल लिए, अब किसके निकालेंगे? बानवे के निकालेंगे। चलिए बानवे के फैक्टर निकाल लेते हैं, बानवे के फैक्टर निकालते हैं, ठीक है। तो दो से कट जाएगा, दो चौके कितना हो जाएगा? आठ, एक बच गया यहाँ पे, क्योंकि दो चौके आठ, यहाँ पे नौ है, तो एक ज्यादा, तो एक आगे बढ़ जाएगा, तो यहाँ पे बारह, यानी कि दो छक्के बारह हो जाएगा। अभी भी ये दो से कट जाएगा, कट जाएगा, दो दूनी चार और दो तिया छह, और ट्वेंटी थ्री तो पता है आपको किसी से नहीं कटेगा, तो ये लो हो गया कंप्लीट। अब कुछ नहीं करना, दोनों को फिर से इकट्ठा लिख लेना है, जैसे हमने इनको लिखा था ना वैसे आप इनको लिख लोगे, ठीक है। तो चलो लिखते हैं, पहले 510 को लिख लेते हैं। 510, दो कितनी बार है? एक बार ही है, दो की घात एक लिख लेते हैं, गुणा तीन कितनी बार है? एक बार ही है, तीन की घात एक लिख लेते हैं, ठीक है। पांच कितनी बार है? एक बार ही है, पांच की घात एक, एक घात लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं तो मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं। गुणा में क्या है? सत्रह की घात एक, ठीक है। ये हो गए सभी एक एक बारी है। अब यहाँ पे देखो बानवे को देखो, बानवे को लिखते हैं, बानवे को देखो दो कितनी बार है यहाँ पे? एक दो, दो दो बार है, तो आप क्या लिखोगे यहाँ पे? दो की घात दो, ठीक है, गुणा। और तेईस कितनी बार है? एक बार, ये लिख दिया हमने तेईस, दोनों लिख दिए। अब सिर्फ आपको एचसीएफ और एलसीएम फाइंड करना है, ठीक है। तो एचसीएफ कैसे निकालेंगे? 510 का यहाँ पे लिख रहे हैं एचसीएफ किसका? 510 का और बानवे का, कितना आएगा बताइए। एचसीएफ के लिए क्या ट्रिक है? कॉमन की छोटी घात, जो दोनों में है उनकी छोटी घात। तो देखो यहाँ पे 510 में दो से भाग गया है और और दो से किसमें? बानवे में भाग गया है, इसका मतलब दो इसमें भी है, दो इसमें भी है, तो दो क्या हो गया यहाँ पे? कॉमन हो गया, दो क्या हो गया? कॉमन हो गया, तो दो एक कॉमन आ गया, और दो की छोटी घात कितनी? एक, तो एक वाला। एचसीएफ पे हमेशा छोटी घात को लेना है, ठीक है। दो की छोटी घात होगी, और कोई कॉमन हो रहा है क्या? देखो तीन इसमें है लेकिन तीन इसमें नहीं है, पांच इसमें है लेकिन पांच इसमें नहीं है, सत्रह इसमें लेकिन सत्रह इसमें नहीं है, तेईस इसमें लेकिन तेईस इसमें नहीं है, तो कुछ भी कॉमन नहीं हो रहा, सिर्फ दो हो रहा है। तो इसका एचसीएफ कितना आ गया? इसका एचसीएफ आ गया दो, एचसीएफ हो गया। अब निकालते हैं एलसीएम, 510 और कितना यहाँ पे बानवे। एलसीएम निकालें, एलसीएम कैसे देखते हैं? गुणनखंड देखो, क्या देखना है सबसे पहले? गुणनखंड, यानी कौन कौन से नंबर से दोनों में भाग गया है। तो एक तो दो से गया है, किससे गया है? दो से गया है, तीन से गया है, पांच से गया है, सत्रह से गया है और तेईस से गया है। गया है कि नहीं? बस ये देखना है कौन कौन से नंबर से भाग गया है दोनों में मिला के। तो एक तो दो से गया है, तो ये लो दो से भाग गया, ठीक है। और एक किससे गया है? एक तीन से गया है, एक किससे गया? पांच से भी गया है, और एक किससे गया? सत्रह से गया है, और किससे गया? तेईस से गया है। इसके अलावा और कोई नंबर है क्या जिससे भाग चला गया है? नहीं गया ना। एलसीएम में आपको यही देखना है। अब इनकी बड़ी घात देखो, दो की बड़ी घात कौन सी है? दो, तो यहाँ पे दो की घात कितनी आ जाएगी? दो आ जाएगी। और यहाँ पे कितना हो जाएगा? तीन की घात एक ही रहेगी, पांच एक ही रहेगी, सत्रह एक ही घात है, और तेईस की भी सबसे बड़ी घात कितनी? एक ही है। अब सबके क्या करना है आपको? गुणा करना है, ठीक है। गुणा करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे इसका जब गुणा करोगे दो की घात चार, ये जब आप इन सबका गुणा करोगे तो आपका जो आंसर आएगा इन सबका गुणा करने पे वो आएगा तेईस हजार चार सौ साठ। ठीक है, ये तो आ गया क्या आपका, ये आ गया आपका एचसीएफ और एलसीएम, ये दोनों आ गए। अब आपको इसकी जांच भी करनी है। जांच करने का वही तरीका है, सिंपल तरीका जो पुराना है। आपको क्या करना है यहाँ पे जांच में क्या करना है, देखिए जांच कैसे करोगे, वही है आपको दोनों संख्या गुणनफल, यानी कि कौन से कौन से नंबर का, 510 और 92, इन दोनों का गुणा कर लेना। ठीक है, और जो आपका एलसीएम एचसीएफ है उनका भी गुणा करो। एलसीएम कौन आया है, दो, एचसीएफ दो आया है और एलसीएम कितना आया आपका तेईस हजार चार सौ साठ, तेईस हजार चार सौ साठ, इन दोनों का गुणा कर लीजिए बस। ठीक है, अगर ये दोनों बराबर आ गए तो हो गई जांच। तो इसका गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे गुणा कर लीजिए, जीरो का जीरो, दो छक्के कितना है बारह, हासिल कितनी आ गई एक, दो चौके कितना है आठ, आठ और एक कितना है नौ। ठीक है, और यहाँ पे क्या दो तिया छः और दो दूनी चार, छियालीस हजार नौ सौ बीस। और इसका जब भी आप गुणा करोगे तो वो भी क्या आएगा, छियालीस हजार नौ सौ बीस ही आएगा। आप गुणा करके देख लेना। ठीक है, इसका मतलब ये क्या होगी आपके उत्तर की जांच। अगर लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों बराबर आ गई तो बस आपके उत्तर की जांच हो चुकी है। तो ये आपका पहला और दूसरा क्वेश्चन है। अब हम तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन को हमने कर लिया। अब हम इसी दूसरे का जो लास्ट क्वेश्चन है तीन सौ छत्तीस और चौवन, इसका भी एचसीएफ और एलसीएम निकालेंगे। तो सबसे पहले तो आपको सॉल्यूशन में वही काम करना है जो हमने उसमें किया था। क्या करना है आपको, तीन सौ छत्तीस के क्या निकालेंगे, फैक्टर निकालेंगे, दो से कट जाएगा कि नहीं, छह है लास्ट में तो दो से कट जाएगा। तो कैसे, दो एक कम दो, दो एक कम कितना हो गया दो, यहाँ पे कितना बचा देखो तीन है, दो एक कम दो तो एक बचा। ठीक है, अब यहाँ पे ये तीन आ गया तो कितना हो गया तेरह हो गया, दो का फिर से पहाड़ा पड़िए तेरह में, तेरह से आगे नहीं जाना चाहिए तो दो छके कितना हो गया बारह हो गया। अब कितना बच गया एक बच गया और ये छह यहाँ आगे आएगा तो कितना हो जाएगा दो अट्ठे सोलह हो गया कि नहीं। इस तरीके से आप भाग दे सकते हो, मैं बार बार आपको समझा रहा हूँ। ये एक सौ अड़सठ आ गया, अभी भी दो से भाग चला जाएगा, दो से भाग दे, देखो एक में तो जाएगा नहीं, दो अट्ठे सोलह और दो चौके आठ, चौरासी आ गया। अब फिर से दो से भाग दीजिए, दो चौके आठ और दो दूनी चार, आगे समझ में आपको। अब फिर से और भाग दीजिए, दो दूनी चार और दो एकम दो, अब दो से भाग नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, अब तीन से जाएगा, तीन के टेबल में तो इक्कीस आता ही है, तो तीन सत्ते कितना हो जाएगा इक्कीस, और यहाँ पे सात एकम सात हो गया क्लियर। तीन सौ छत्तीस का हमने भाग दे दिया। अब हम लोग भाग देंगे किसका, फिफ्टी फोर का, चौवन का। ठीक है, तो चलो चौवन का भाग देते हैं। चौवन के गुणनखंड निकालें, चौवन में भी दो से भाग चला जाएगा कि नहीं, चला जाएगा ना। ठीक है, तो दो दूनी चार और दो सत्ते चौदह, अब दो से भाग नहीं जाएगा, तीन से जाएगा, तीन नब्बे सत्ताईस, अब तीन से फिर कटेगा, तीन तरह का नौ और तीन एकम तीन। यहां तक समझ में आ गया आप लोगों को। ठीक है, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एचसीएफ और एलसीएम निकालना है। तो चलिए एचसीएफ निकालते हैं हम लोग। एचसीएफ एलसीएम कैसे निकालेंगे, पहले तीन सौ छत्तीस के फैक्टर लिख लें, यही करते हैं कि नहीं, तीन सौ छत्तीस। इसके फैक्टर लिखो कौन है, दो कितनी बार है, एक दो तीन चार, चार बार दो है, यानी कि दो की घात कितनी होगी, चार होगी, ठीक है। और कौन है, तीन एक बार है और सात एक बार है, तो तीन एक बार है और सात भी कितनी बार है, एक बार है, लिख लिया। अब ऐसे हम चौवन को लिखेंगे, ठीक है। चलो चौवन को लिख दें, ये लो चौवन बराबर कितना है यहाँ पे, दो, यहाँ पे कौन है, तीन कितनी बार है, एक दो तीन बार, तो तीन की घात कितनी हो गई यहाँ पे, तीन हो गई, ठीक है। ये तो हमने फैक्टर लिख लिए। अब एचसीएफ की बारी आती है, एचसीएफ निकालें तो एचसीएफ कितना हो जाएगा यहाँ पे, तीन सौ छत्तीस और चौवन का एचसीएफ कितना आएगा। देखो एचसीएफ में क्या करते हैं, कॉमन की छोटी घात देखते हैं ना, कॉमन जो दोनों में हो, देखो दो इसमें भी है और दो इसमें भी है, है कि नहीं, और दो की छोटी घात कितनी है, ये वाली है, तो इसका मतलब ये क्या लिखेंगे, दो की घात एक वाले को लिखेंगे। अब तीन इसमें भी है और तीन इसमें भी है, है कि नहीं, तो ये भी कॉमन हो रहा है, तो इसमें छोटी घात कौन सी है, तीन की घात तीन तो बड़ी है और तीन की घात एक क्या है, छोटी, तो छोटी वाली घात को लो, लेना सिर्फ आपको कॉमन वाली है, तो कितना हो गया, तीन की घात एक हो गया। आया समझ में? एक बार और समझ लीजिए, दो इसमें भी है और दो इसमें भी है, तो हमने कॉमन वाला ले लिया, यानी कि दो आएगा, लेकिन कौन सा आएगा, छोटी घात वाला आएगा, छोटी घात वाला कौन है, दो की घात एक। उसके बाद तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है, तो तीन भी कॉमन आएगा और वो भी यहाँ पे लिखा जाएगा, लेकिन कौन सा, छोटा वाला, छोटा वाला कौन है, तीन की घात एक, ठीक है। अब गुणा कर लो तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, छह आ जाएगा। तो एचसीएफ कितना आ गया आपका, आपका जो एचसीएफ है तीन सौ छत्तीस और चौवन का कितना आ गया, वो आ गया छह। ये तो आ गया आपका एचसीएफ, ठीक है। अब बात करते हैं एलसीएम की, तीन सौ छत्तीस और कितना है, चौवन। एलसीएम में क्या करते हैं ये देखते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूं आपको ये देखना है कौन कौन से नंबर से भाग गया है एलसीएम में। तो देखो एक तो दो से भाग गया है तो हमने दो लिख लिया, एक तीन से भाग गया है तीन भी लिख लिया, एक सात से गया है सात लिख लिया। इसके अलावा और किसी से भाग गया है क्या, देखो दो से भाग गया है, तीन से भाग गया है और सात से भाग गया है, लिख लिया। अब इनकी सबसे बड़ी पावर लिखो, दो की सबसे बड़ी पावर कितनी है, चार, तो यहाँ पे कितना आएगा, दो की घात चार आएगा। तीन की बड़ी घात कितनी है, तीन, तो तीन की घात कितनी, तीन आएगी, और सात तो एक ही है तो ये, ठीक है। तो आप सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, दो की घात चार कितना होता है, दो की घात चार मतलब क्या होता है, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे सोलह। और तीन की घात तीन का कितना होगा, तीन गुणा तीन यानी कि तीन तरह का नौ और नौ तीन सत्ताईस, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे सत्ताईस गुणा कितना हो जाएगा सात। जब आप गुणा करोगे तो इसका आएगा तीस चौबीस, जब आप गुणा करोगे, ठीक है। तो एलसीएम और एचसीएफ आ गए कि नहीं आपके, ठीक है। तो ये एचसीएफ और एलसीएम आ गए। अब आपको सिर्फ जांच करनी है, जांच जैसे हमने पहले क्वेश्चन में की थी जांच, आपको क्या करना है जांच में आपको वही काम करना है, आपको गुणा कर देना है। क्या करना है, गुणा, कौन से कौन से नंबर का है यहाँ पे, तीन सौ छत्तीस और चौवन का गुणा कर लेना, तीन सौ छत्तीस गुणा कितना है चौवन, इसमें गुणा किसका करोगे आप लोग, जो एलसीएम एचसीएफ, एलसीएम कितना है तीस चौबीस, ठीक है, और एल से एच कितना है? छः। इसका और इसका गुणा कर देना, आपस में बराबर आ जाएंगे और ये आपका वेरीफाई हो जाएगा। ठीक है, दोनों बराबर आएंगे। तो I hope आप लोग को ये समझ में आया होगा। अगर आपको पसंद आ गया प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और मैथ सीखने के लिए इस चैनल से जरूर जुड़ जाइए। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।